भी यहोई है कि ऐसे आप सांचображ के आप से आंस्ट ना इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टेयोइडस के बारे में इस जाते हैं जाने बॉडी बिलिट के लिए आज अब उसके बारे में बात करेंगे वैसे तो मैं स्टेयोइडस भी तरा अर भी रिकामेंचonton नहीं मेरी जो मोटो है जो मैं चैनल पर बताता हूँ, सबको वो यही है कि नैच्छरल तरीके से आप अपनी फिजीक को तैयार करें, अपनी तरीके से आप अपनी जो फिटनेस लेवल है उसका अचीव करें, लेकिन फिर भी कई लोग हैं जो स्टेरोइड्स का यूज करते हैं, बाकी कि जो लोग है वो सिर्फिटनेस के व्यू से ही वो जिम जोइन करते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो स्टेरोइड्स का यूज करते हैं, क्योंकि उन्हें शो आफ करना है, क्योंकि उनके एब्स हैं, परफेक्ट विजीक हैं, उनके पास को सिर्फ शो आफ करने के यहई चोसे चीराइड करते हैं. यह कहां तक सही है जो में प्रोफेशनल के लोग न्यूत्र जो स्टेएड करते हैं के साथ सफस्क्राइड के साथ स्टेएड कर्ते हैं क्योंकि स्टेएड क्या ही डी कने 앞र्सेड जिन में होता है आपको कोई लॉस नहीं होगा कोई साइड एफेक्ट आपकी बॉड़ी में आपको नजर आएंगे लेकिन मैं आपे बात करा हूँ लोगों की जो की प्रोफेशनल लेवल पे नहीं जाना चाहते जो कम्पीट नहीं करना चाहते जो सिफ शुआफ के लिए स्टुरेट्स लेते हैं उनके कहानी बात तक नहीं पहुसती स्टुरेट्स लेकि कुछ दिनों बाद ही उनके साइड एफेक्ट्स चालू होते हैं क्योंकि ना उनने प्रोफेशनल एडवाइस ली है किसी से ना ही प्रोफेशनल गाइड़न्स ली है सिर्फ उन्होंने लोगों को देखके स्यृम करते हैं च mentre प्रोफेशनल एड़न्स को क्रिसिना अड़ी रही है बिना किसी साइकिल को उड़े ने कbersואל के लिए स्टुरेट को सी। तो को सिर्टाइड भाद उनके बाडी में साइड एफेंस करना शूरू हो जाते हैं जैसे औरनी आन्मोणनल इंबैलन्स हो जात साथ होने लगती है और यह होती है steroids के कारण जो कि इन्होंने बिना किसी professional guidance के लिए है अगर आप professional level पर नहीं जाना चाते आप compete नहीं करना चाते तो फिर मैं यही recommend करूंगा कि आप naturally ही अपनी फिजीक को आप बिल्द करें naturally आप फिजीक को maintain करें क्योंकि एगना इंतिरा आप अपना गोल अचीव कर लेंगे अगर आप consistently आप जिम जा रहे हैं consistently आप अपनी टाइट फॉलो कर रहे हैं अपने यह जो डाइट है जो डाइट नेचुरल डाइट मैंने फॉलो की जो वर्काउट साओ मैंने रेवलर किया कंसिस्टेंट रहा तो यह जो फिजीक है वो मैंने नेचुरल तरीके से ही अचीव की ना कि किसी स्ट्योरेज के यूच से मैं भी जाब वेड रोटी लेने जाता था तो वो शॉप की पर मुझे भी रिंकमेंड करता था कि लिए आप कैसू ले लीजिए कोई दो सो थीम सो पर पर यह कैसू लाता था चार सो संतिंग कुछ ऐसी रेक थी वह ले लीजिए आपके आपके आप बहुत जादा शार्पा जाएंगे तो मैंने साफ मना कर दिए क्योंकि मुझे कंपीर नी करना मुझे किसी प्रॉफेशनल लेवल पर नहीं जाना किसी स्टेच में मुझे परफॉं महीं करना तो मैं सुरेड्स क्यों क्यों मैं सिर्थ्याश्य के लिए स्टिरेड्स ila लूऊ harder-on-must ahora-on मुझे live आपको रिजल दिखा देगा और फिर रिजल्ट के बाद आप खुद को रोक नहीं पाएंगे उसको लेने के बाद और काफी लोग जो बिना प्रोफेशनल गाइदेंस के स्टोरेज्स लेते हैं अग्सा वेगें, हेरफॉल और फिर मेमरी ग्लॉस की जो शिकायते हैं उन्हें होती है और वहां से पीछे मुड़ना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है और आके पराबर हो जाता है क्योंकि एक बार द्रग्स चले गए ब्लेड में तो फिर उसे अलग करना और उसे पॉसिबल हो जाता है तो आप द्रग्स तभी लें जब आप किसी प्रोफेशनल आप अचीब करें यह जी मेरी वीडियो अगर आपको मेरी वीडियो से कोई भी है बिलती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए नीचे लाल बटन है उसे अप ग्लिक कर लीजिए अगर आपका विक कमेंट है आपकी कोई एडवाइस है मुझे लेके तो कमेंट भी कर सकते हैं बाकी इस वीडियो का आप ज़रूर लाइक करें नहीं पसंद आती है तो आप इस लाइक भी करें एंड शेयर करना ना भूलें टाटा बैवे टेक क्या मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में